नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक एक्ट का overview, the Indian medicine central council act 1970। इस एक्ट का हम ओवरव्यू डिस्कस करेंगे, लेकिन एक्ट शुरू करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि एक्ट के पहले हम लोग समझ लें तो ज़्यादा बढ़िया है। एक ayurveda और siddha, ये दो, ये तीन चीज़ें हैं, ayurveda, siddha और यूनानी। तो जो ayurveda और जो siddha है, ये दोनों एक ही कॉन्सेप्ट पे काम करता है। वात, पित्त, कफ, आपने सुना होगा वात, पित्त, कफ। वात यानी कि, अ, मेटा, अ, मूवमेंट, आपका मूवमेंट। पित्त मतलब आपका मेटाबॉलिज्म, कफ यानी कि आपका स्ट्रक्चर। तो जो आपका फंक्शनिंग है, ये जो बाय ayurveda, और इसको अष्टांग ayurveda बोलते हैं अगर आपको मालूम हो तो, ayurveda, siddha, और ये जो दोनों हैं ये आपके ayurveda से आपको सही करने का काम करते हैं। वात, पित्त, कफ के ऊपर फोकस करते हैं, ठीक है। आप बोलो तो कि इन दोनों में फिर अंतर क्या है। तो जो siddha है ये 1920 में बना था एक तरीके से। तो ये जो है, ये जो प्रैक्टिस किया जाता है ये साउथ में स्टार्ट ही साउथ में हुआ था, तमिलनाडु और केरला वाले रीजन में अभी भी वहीं प्रैक्टिस होता है siddha जो है। बाकी पूरी जगह ayurveda चलता है, बस लिंग्विस्टिक बेसिस पर इसको आप अलग कर दिया है। आप भले इसको ayurveda बोल रहे हो, साउथ का ayurveda। एक है यूनानी। यूनानी जो है वो अरब से निकला हुई, अरब से निकली हुई चीज़ है, तो अरब मेडिसिन आप बोल सकते हो इसको। ये फोकस करती है इन आठ चीज़ों पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ चीज़ों पे। पल्स, आपकी जो दिल की जो धड़कन है, vision, stool, stool, urine, touch, tongue, appearance, speech. Unani इस पे फोकस करती है, ayurveda और siddha जो है वो इस पे फोकस करती है। तो Indian medicine में जो हम बात करेंगे वो जो मेडिसिन होगी वो ये वाली मेडिसिन होगी, इस पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। अब जो एक और एक्ट है, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट, ठीक है, उसमें जो नॉर्मल ड्रग है वो तो है ही है, और उसमें इनको भी इंक्लूड किया गया है, इसको भी इंक्लूड किया गया है उसमें ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट पे। आप सोच सकते हैं कितनी वैल्यू होगी इस चीज़ की। अभी हम देखते हैं एक और चीज़ है जो लास्ट में जो हम दे, हमको देखनी है वो है state registration of Indian medicine. State register, registration नहीं register, state register of Indian medicine. अब ये state register of Indian medicine क्या है? अब हर एक स्टेट जो है वो अपना एक रजिस्टर मेंटेन करती है कि कौन-कौन से जो Indian medicine में जिनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, मतलब कि जो Indian medicine प्रैक्टिस कर रहे हैं वो कौन कौन लोग हैं, उनका रजिस्ट्रेशन के लिए एक रजिस्टर बनाया हुआ है, कौन कौन ऐसे लोग हैं। तो वो रजिस्टर जो मेंटेन होता है उसको हम बोलते हैं state register of Indian medicine act, और सारे स्टेट का मिला के एक हो जाता है central register of Indian medicine. अब हम लोग देखते हैं central council कैसे क्या वर्क करती, कॉन्स्टिट्यूशन क्या है इसका, कौन कौन मिलके बनाया। अब ये जो एक्ट है Indian medicine of central council जो है ये, और homeopathy of central council act, ये दोनों बहुत ज़्यादा सिमिलर है। तो इसका कॉन्स्टिट्यूशन, उसका कॉन्स्टिट्यूशन, इसका वर्क, उसका वर्क, इसका लाइसेंस कैसे मिलता है, इस यहाँ पे लाइसेंस कैसे मिलता है, अप्रूवल कैसे होता है, सब कुछ बहुत आइडेंटिकल है। तो आपने अगर ये सही से समझ लिया तो वो भी आपको समझ में आ जाएगा, हल्की फुल्की चीज़ें थोड़ा इधर उधर, क्योंकि वो होम्योपैथी वाला है, ये इंडियन मेडिसिन ayurveda वगैरह से रिलेटेड है। तो जो central council है, जिसको Indian medical of central council भी बोल सकते हो आप, इसमें मैक्सिमम पाँच लोग हो सकते हैं। मैक्सिमम पाँच लोग कौन कौन से? वो लोग जो कि प्रैक्टिशनर हैं ऑफ ayurveda, siddha और यूनानी के। उनमें से जो भी practitioners हैं उन, उन तीन में से, उनमें से पाँच लोग, ठीक है, और एक आदमी और चाहिए। एक आदमी कौन सा? जो जो भी university सिलेक्ट करिए, जैसे मान के चलो कि गवर्नमेंट ने पाँच या या मान के चलो दस university सिलेक्ट कर ली। अब दस university में से जहाँ जहाँ ayurveda, siddha और यूनानी जो होता है, ठीक है, उन हर एक university में से हर एक ayurveda के डिपार्टमेंट से एक एक आदमी उठाएँगे। तो टोटल मान के चलो कि दस university है, तो दस ayurveda से आएगा, दस इससे आएगा, दस इससे आएगा, तो टोटल तीस लोग आ जाएँगे। क्योंकि एक आदमी हमको हर एक डिपार्टमेंट से चाहिए, हर एक university के, तो मिनिमम वन आदमी। तो ये सब मिलके जो भी central government state government decide करेगी, सिलेक्ट करेगी university को, उससे अब इन्हीं से प्रेसिडेंट बनेगा, वाइस प्रेसिडेंट बनेगा, प्रेसिडेंट इलेक्ट होगा और वाइस प्रेसिडेंट जो है हर एक डिपार्टमेंट का इलेक्ट होगा। ayurveda का अलग वाइस प्रेसिडेंट होगा, siddha का अलग, यूनानी का अलग, ठीक है। अब इनकी मीटिंग कब होगी? मीटिंग होगी once in a year minimum, कम से कम एक बार तो एक साल में होनी चाहिए, कम से कम एक बार तो होनी चाहिए। और वन थर्ड मेंबर्स मिलके कोरम कॉन्स्टिट्यूट करेंगे।
ठीक है, अब इसकी ज़रूरत क्यों है हमको? हमको इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है central council की। Central council की हमको ज़रूरत इसीलिए है क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट इससे एडवाइस मांगती है। एडवाइस क्यों मांगती है कि no medical college shall be established, कोई भी मेडिकल कॉलेज ना तो स्टैब्लिश होगा, ना तो कोई नया कोर्स खोलेगा और ना ही अपना एडमिशन इंक्रीज करेगा without the prior approval of central government. और central government का और इनका आपस में इतना बहुत बड़ा लिंक है, क्योंकि इसके अप्रूवल के बिना central government भी नहीं करेगी, central government इसको भेजती है। अब कैसे भेजती है मैं बताता हूँ आपको। अब देखिए होता क्या है कि जो पर्सन है उसको तीन चीज़ों के लिए लाइसेंस चाहिए होता है। जैसे हमने देखा है कि हॉस्पिटल के रजिस्ट्रेशन के लिए एडमिशन बढ़ाना है, या फिर आपको एडमिशन सीट बढ़ाना है, न्यू कोर्स लॉन्च करना है, जो भी चीज़ करनी है आपको पहले परमिशन लेनी पड़ेगी central government से। बिना परमिशन के चलाओगे तो चलेगा ही नहीं, ख़त्म, बंद कर देंगे, करवा देंगे। परमिशन के लिए आपको क्या करना होता है, तो जो कोई भी एक पर्सन है वो central government को एक स्कीम देगा। स्कीम यानी कि आप एप्लीकेशन समझ लीजिए कि वो देंगे central government को। अब जो central government है वो central council को वो स्कीम फॉरवर्ड कर देगी। अब central council को जो भी चीज़ देखनी है, समझनी है, अगर वो चाहे तो इनको बुलवा भी सकती है, किसी भी आदमी को बुलवा भी सकती है कि आओ ये बताओ भैया ये क्या है। और उसको ऐसा नहीं करना है तो वो जो भी देखेगी वो छः महीने के अंदर, विद इन छः महीने ये कंपलसरी उनको भेजना ही पड़ेगा। छः महीने के अंदर अंदर जो उन्होंने देखा वो फॉरवर्ड कर देगी। अब जो भी फॉरवर्ड कैसे करेगी, ऐसे देख के फॉरवर्ड नहीं करेगी, वो जो भी रिकमेंडेशंस होंगी और जो भी उनको चेक करना होगा वो सब करके रिकमेंडेशन दे के central government को फॉरवर्ड कर देगी। अब central government को अगर ऐसा लगा कि नहीं यार central council की बात तो सही है, तो सेंट और इनको ऐसा लगा कि परमिशन मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए, तो ऑब्वियसली बात है central government के पास में पावर होती है अप्रूव या डिसअप्रूव करने की। लेकिन उसके पहले एक और पावर होती है, इसके पास एक राइट है, राइट टू बी हर्ड। तो ये एक सीधी सी बात है कि वो उसको बुलवा भी सकता है, बुलवा भी सकता है कि भैया बताओ। तो रीजनेबल अपॉर्चुनिटी इसको मिली और ये जो भी होगा वो हो जाएगा, ठीक है। अब एक और चीज़ होती है यहाँ पर कि जो central government जो होती है, किसी एक आदमी ने अपनी स्कीम दी, अपनी एप्लीकेशन दी central government को, मान के चलो central government ने रख लिया, ना इधर फॉरवर्ड किया ना इधर फॉरवर्ड किया, कुछ रिप्लाई नहीं दिया, central government ने रख दिया और एक साल हो गया, एक साल तक कोई रिप्लाई नहीं आया, स्कीम का कुछ पता ही नहीं है वो एप्लीकेशन गई का, तो अगर एक साल हो गया तो ये मान लिया जाएगा डीम अप्रूव्ड कि वो जो उनकी एप्लीकेशन थी वो अप्रूव्ड हो चुकी है।
इसने एप्लीकेशन दी, central government ने कुछ किया ही नहीं, नहीं किया तो आपके पास अप्रूवल है भैया, आपको जो करना है वो करो, ऑथराइजेशन मिल चुकी है आपको। अब हमने बात करी कि रिकमेंडेशन, central council रिकमेंडेशन भी कर सकती है। क्या रिकमेंडेशन कर सकती है वो? Minimum standards, कि आपका जो कॉलेज है, फैसिलिटीज़ है, वो ऐसी ऐसी नहीं है जैसी होनी चाहिए, एडिक्वेट फाइनेंशियल रिसोर्स नहीं है, या हॉस्पिटल में जो फैसिलिटीज़ है वो नहीं है, मैं मैन पावर नहीं है जो चाहिए, या और भी कोई अदर फैसिलिटी जो कि होनी चाहिए, नेसेसरी फैसिलिटी जो होनी चाहिए वो नहीं है आपके पास, इन सब का वो रिकमेंडेशन भेज सकती है। ठीक है, एक लास्ट है बस हमारा, उसके बाद हम ख़त्म करेंगे ओवरव्यू हमारा। इंस्पेक्टर, जो इंस्पेक्टर होता है जो कि central government state government appoint करती है, इंस्पेक्टर क्या होता है, क्या काम होता है? तो इंस्पेक्टर का काम इंस्पेक्ट करने का होता है। वो कॉलेज में भी इंस्पेक्ट कर सकता है, एग्जाम में भी एग्जामिनेशन हो रहा हो वो तब भी इंस्पेक्ट कर सकता है, लेकिन एग्जामिनेशन में उसको ऐसा नहीं है कि कहीं पे कुछ डिस्टर्ब कर रहा हो किसी को, वो ऑब्जर्व करेगा और जो भी रिपोर्ट होगी central council को भेज देगा। Central council वो रिपोर्ट को कॉपी कर फॉरवर्ड कर देंगे central government को और university को साथ ही साथ। और सेंट और वही फिर central government को ऐसा लगता है कि नहीं इनका लाइसेंस कैंसिल कैंसिल होना चाहिए, तो वो लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा, सस्पेंड हो जाएगा। तो जो भी एक्शन लेना होगा फिर ये कर लेगी अपने हिसाब से। तो दोस्तों ये था पूरा ओवरव्यू ऑफ द एक्ट। और अगर हमने ये समझ लिया तो होम्योपैथी एक्ट भी हमने समझ लिया होगा, क्योंकि आप देखोगे अगर ऑनलाइन आप देखोगे उस वो एक्ट तो काफ़ी आपको सिमिलर लगेगा, बहुत ज़्यादा कुछ अंतर है नहीं उन दोनों इन दोनों में। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।